हेलो एब्रिवान, वेलकम टो माई चैनल, आज मैं दीपावली स्पेशल मिठाई बनाने वाली हूँ, आज मैं बनाने जा रहे हूँ बालु साही हलवाई स्टाईल, और इसको बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही कम टाइम लगता है इसको बनाने के लिए, तो अगर आपको म आलु साही बनाने के लिए मैंने यहाँ पर तेट कप मेदा लिया है, अब इसमें हम आधा चमच चीने डालेंगे, उसके बाद यहाँ पर हम आधा चमच बेकिंग पाउडर डालेंगे, अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, अब इसमें हम दो चमच देसी घीर डालेंगे, अब इसे हम हाज से अच्छे से मिक्स करेंगे तो जब तक आपका मेदा इस तरह से नहीं हो जाता है तब तक हम इसको मिक्स करेंगे अब इसमें हम तीन बड़े चमस दही डाल देंगे और इसको भी मिक्स करेंगे अच्छे से अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका एक सॉप डो बनाएंगे यह देखे हमारा डो तैयार हो गया है अब इसको हम कवर करेंगे और पंद्रा से 20 मिनिट के लिए इसको सेट करने के लिए रखेंगे जब तक हमारा डो सेट होता है हम चासनी बना लेते हैं तो यहाँ पर मैंने एक कप चीनी लिया है अब इसमें हम आधा कप पाने डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे अब इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे टेस्ट के लिए और तीन से चार हम ग्रीन इलाईची डाल देंगे और चीनी को अच्छे से मेल्ट होने देते है अब इसमें में डालूंगी थोड़ा सा येलो फूट कलर अगर आपके पास केसर है तो आप केसर इसमें डाल सकते है पांच मिनिट तक हम इसको अच्छे से बॉइल करेंगे तो ये देखिए हमारा चासनी अच्छे से बॉइल हो गया है अब हम इसको कवर करके अलग रखतेंगे और पंद्रा मिनिट भी हो गया है अब हम डो को निकालेंगे अब हम इसका छोटा छोटा बॉल बनाएंगे इस तरह से हम बॉल बना देंगे उसके बाद हम बीच में से एक होल बनाएंगे तो ये देखे इस तरह से हम सारे बालू साही को बना देंगे तो ये देखे हमने इस तरह से सारे बालू साही को बना लिया है अब हम इसको डीप फ्राइ करेंगे तो इसके लिए एक कडाई में हम तेल को गरम करेंगे और तेल जैसे गरम होता है हम इसमें बालु साही को डाल देंगे ग्यास का फ्लेम में हम पर हम मेडियम रखेंगे और मेडियम फ्लेम में हम इसको अच्छे से फ्राइ करेंगे अब हम इसको पलट देंगे और इसके दूसरे साइड को भी अच्छे से फ्राइ करेंगे बालु साही अच्छे से फ्राइ हो गया है अब इसको हम तेल से निकाल देंगे हमने पहले से ही चास्नी को बना के रख दिया था अब हम बालु साही को चास्नी में डाल देंगे अब इसको हम कवर करेंगे और पांच मिनिट के लिए इसको ऐसे ही रहने देते हैं पांच मिनिट के बाद हम कवर को निकालेंगे और इसको पलट देंगे अब इसको फिर से कवर करके पांच मिनिट के लिए इसको रखेंगे और पांच मिनिट के बाद हम कवर को निकालेंगे और हमारा भालू सा ही रेड़ी हो गया है तो आपने देखा इसको बनाना कितना आसान है और ये बहुत ही कम समय में बन जाता है विडियो कैसा लगा मुझे कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताए थांक्यू